हेलो बच्चो बच्चो आपका बहुत बहुत स्वावत आपका नीड जे फैक्टरी कोचिंग में बच्चो हम लोगों ने वेड़ा स्टार्ड किया क्लास 12 केमिकल कानेमेटिक्स चैप्टर और ये चैप्टर वेड़ा आपके एक्जाम के पॉइंट व्यू से बहुत इंपू के इतना इतना ही नहीं मैंने ये भी बतायाता मैंने कि ए डाठ प्रेक्ट्र आप रेक्सन और रेट आप रेक्सा इंतर्म आफ कंसंट्रेशन कैसे डिफान करेंगे पार गिवन पर्टिकुलर रेक्षन के लिए अपन इस बात में डिसक्रस कर चुके हैं तो आज वेटा हम लोगों का जो लेक्षर चलने वाला वेटा उसके अंदर वेटा हम लोग आलेडी आने की प्रेसर और कसंट्रेशन यह आलेडी में आपको डिफाइंड कर चुका हूं jot piece यह सारी चीजे आपको प्रीबीस लेक्षर में लेक्षर नमबर टू में आपको मीलने कोसिस माज़ेंगे आपको केमिकल कार्णेमिटिक्स के जो आलेडी माने अच्छे से माने डिस्कस की है और एक आपको वेड़ा बतादू रूल के वेड़ा जो माने एक आपको ट्री बताईए प्लीज उसको जरूर करें ना तो कि सारे इन से आप इस बचने से लोचे से तो आप वेड़ा एक ट् इंटरवल और यहां लिखेंगे उनके इस्क्योमेट्रिक कोपी सेंड यह बस इतना वेड़ा स्क्राप के लिना बाकी आपको कोई जरूत नहीं आए पूरा इतना डेरिवेसर करने की केवल यह अपलाई करोगे डारेट आपको आंसर आएगा विद इन 5 सेकंड के अंदर त प्रेशर भी आप लेख सकते हैं तो लगाएंगे हम अप्रोडक्त के लिए लगाएंगे प्रोड़क्त क्यों सर्फ कोवकि रेक्टेंट से बन रही है इसी वरकार आगा मैंस है परड़ा मैंस है तो यह माइनस रेप्रजेंट किया जागा आनिकी रेक्टेंट के लिए वह यह प्रेशर भी सकतार वह वाईलू डिक्रीज होती है जबकि वीटा इसकी वाईलू हाना यह मियू इसको बोलते हैं हम लोग आने की स्टियो मैट्रिक कोफी सेंड क्या है क्या नहीं है कैसे सवाल करवाई है आपको मेलेगा लाट्चा नमबर टू केमिकल कानमेटिक्स का बहुत जाईएगा और ट्रैक कीजी का कोशन वीटा आपको एक से नई एंसेडिक आपको प्रॉल्म मिलेगी है आपको के लिए तो आज आपन वीटा सीखने वाले है कि लेक्षट हाट के अंदर क्या सीखने मेटा तो सबसे पहले मेटा आपको मैं देता हूं एक कोशन के आयाटी जेई का सवाल वीटा है यह क्लिया देखिएगा बहुत आसान सवाल लटा कहा है वीटा फार गिवन रेक्षण फार फार गिवन ए रेक्षण फार एक गिवन रेक्षण एक्स ए चलो इसको बड़ा यहां लिख लेता हूं ठीप इसको यहां लिख लेते हैं इसक कि X A यहां वेटा Y और B करें फार जिवन A रेक्षन X A Y और B बनना है जहां वेटा X का A का isometric adolescent है और B है isometricmoment का बिसेट दीगा किलियर हाँ है एक एक रेपरजेंट एक रेपरजेंट परजेंट्स एक बार इसको लिखी मेटा त्रह देव्ये दिये गया हिए लोग अर यहां वेटा आपान D T पिलास पॉइंट फोर एट एक वाइटू और यहां विदा लिखियेगा लॉग पिलास डीवी डीटीट और यहां लिखिये विदा बन ठीक बन हर नहीं हां बन पॉइंट दा पॉइंट दा रेशियो और रेशियो और य इसका एक वाई का रेशियो का वेटा देखिये इसको और मैं चार ओप्सन लिखाओ वेटा यहां पर तो लिखिये वेटा है हम पर त्री य तैन और दी वेटा लिखियेगा अपन वाई टैन अपन फ्री और यहां लिखिये वेटा हम पर सी वाला ओप्सन एक्स अफ्ट बाई यहां आफसे वेटा है हमिए आनंकी 1 y 4 and d option है और x upon αणिकी 4 upon यह 4 option बेता है हम पर इस reaction के मताबिक देये कहा रहा है कोई एक reaction बेटा आनुकी a negó coupon ax इसे क्या बनना है बेटा B बनना है ठीक तो ऑक रिप्रजेंट को यह दिया है लॉग माइनस दी अपाउं डीटी पिलस पॉइंट एक्वल टू लॉग पिलस डीवी अपाउं डीटी पिलस बन अब इसके बेस्ट वेटा यह हमें पुछा है कि रेशिव बताना है अपनको एक्स और य का रेशिव क्यों हो इसको हम जब ही कर पाएंगे जब हम पनको कुछ इसके रूल पता होंगे अगर रूल नहीं पता है तो बेटा हम बाल नोचते नोचते हम आने कर पूछ जांगे और इसका आंसर साथ हम लोग ना ला पाएंगे किलिया हो सकता बहुत सार वैच्छे इसका अंसर ले भी आयोंगे तो आई वड़े करते कैसे को स कुछते बेटा इनको लिखना इनको होते हैं स्टीहोंयत्रिक इस्टिहों मैट्रिक कोफीसाइड बोलते हैं THcause 묶्टीर होती iis छाटर एस्थम्स्यंट करेंप हैं अगर रेंट लिखें, तो रेंट कैसे लिखो गणा दिखिए अब, इसका रेंट अब रिसम कैसे लिखो गई है दिखना, तो आप लिखोगे, रेंट आफ रेक्षम माइनस बन आप अगस और दी ए अपाउन डी टी, रेंट अफ रेक्षम किसका आगा ये अन्हें A का आ इसी बरकार आप लेख सकते हैं यहां तो यहां जो rate of reaction देखा है इसके मताबिफ यह अपना rate of reaction रिपर्जेंट कर दिये पिलस इसलिए है तो कि यहां अप्रेंस वह यह प्रोड़क्ट यह माय इसलिए कौकि डि स अप्रेंस हो रहा है और रिक्टेंट i तो हमें यह ऑदेखना अब इसको इसको साइट करना है मुझे साइट कैसे कर जो और यह अब आपको मैं कुछ यहां चीज रिपर्जेंट करणूं जो कि यहां मैं यूज करूंगा ठीक जैसे देखिए यहां देखिगा इसकी वैलू अगर मैं लॉग 3 की वैलू देखिए वैलू तो 0.48 लॉग 3 की वैलू आपकी यहां आप देखिए यहां पर इसको हम लोग कैसे लिखते एक फार्म हो और लिख दो बटा सुमां जैसे देखना लॉग और A और B तो इसको लिखने का तरीका क्या है वैटा इसको लिखने का भूल होता है वैटा लॉग लॉग A पिलास लॉग B देख ऱलॉग वैटा यहां ठीक लॉगors पार लॉग A पिलास लॉग भी पार्मुला ये बिखना यहां जैसे आप आएब दे फार्मुला आपको पता हों चीए तभी आप इसको अच्छे से आप समझ पाऊगे इसको किलियर लॉग A अपॉन B का लॉग A माइनस लॉग B लॉग A इंटू B का फार्मुला आगा लॉग A प्लस B आगा ठीक तो कि मुझे यहां पर यह और यह और यह मुझे है यूज करवागा है ठीक देखेगा तो इसको बैटा कैसे लिखोगो देखना है इसको कैसे लिख सकते हैं लॉग लॉग और यहां लिखते हैं माइनस का D A अपान D T पिलस लॉग अब बैटा देखेगा यह पॉइंट फोर एक लिख सकता हूं आर्रा में से लिख सकते है क्योंकि इसकी वैल्यू यह होती है तो मैं यहां लिख दूंगा लॉग थ्री लिख दूंग अब इसकी बात पर की बात लिख सकते हैं लॉग डी बी अपॉन डी टी पिलास अब बेटा देखिए ये लॉग बन आए तो लॉग बन बेटा सोरी जो लॉग 10 की वैलू कितने आती है बन तो बन की जिगा लॉग 10 यहां पर मैं लेख सकता हूँ यहां पर तो हमाड़ वेक्षट अगर पराग निकारा धर कॉलेत आज इसी Janus ९ाय को परण केर्के अ ग्रेक्षक को सुनुदेख आप तो यहां क्या आगा, यहां पर यह 3 है, तो लिख सकते हैं यहां पर है, आनकी minus da upon dt और into 3, log यहां से बेटा मने ले लिए common हैं से, ठीक, log यहां से common आ गया, तो यहां से बेटा यह value हो गई, और यहां बच्चड 3 बचेगा, ठीक, ऐसे यहां देखे बेटा हैं यहां पर, अग यहां value क्या हो जाएगी, log और यहां से, पिलास db upon dt और into, यहां जाएग बचा, 10 यहां का आएगा, कि लिए यह देखिएगा, अगर इसको लिखो गटा, अनि a into b, तो लिखो गए log a plus log b, यहां जाएगा, ऐसे इसको लिखो गए, अगर इसको a मान लो, इसको b मान लो, तो बेल जाल गए, तो आप बता देखिए है यहां से देखना, यहां से देखिएगा, इससे, यह value जाएं, यहां से यह value जाएगा, है तो पन के पास क्या बचा बेला देखना, यहां बचएगा देखना, minus k d a upon d 3, जास को देखना, अनि कि minus k और इंटो 3 ऐसे है आप यहा लख सकते हैं आने कि 10 लख सकते हैं पिला से db ऑं dt और यहाँ सब्टा यहाँ ज़िछें जाहे है यहाँ लिखें को फर्मिक पढ़ता है जाहे ही हिर ज़िछें तो यहाँ लिखें तो यह मल्टिमेंटि यह वैलु है आप देखी वेड़ा इसको कैसे लिखोगे आप देखीगा इसको तो आप लेख सकते हैं पर माइनस के डी ए अपान डी टी और यहां लेख सकते वेड़ा लॉग टैन यहां लेख सकते हैं पिलास के डी वी अपान डी टी और यहां लेख सकते वेड़ा आने की थिरी लेख सकत यह जो 3 है ना इस 3 को विटा वेने यहां रिप्रेजेंट कर दिये गें क्योंकि इसके मुल्टिप्लाइ में यहां लिखो विटा इसको तब भी यहां पर आएगा बात एक लिए जो चीज यहां पर है उसको यहां लिख सकते हैं क्लिएर तो अब देखना यह किसा क्लें क्लेंट जै यह अभी मैंने मताया था मायनस के डी एपॉन दी टी और यहां विटा एक साइथा यह जलन यहां आयता पिलस करी डी बी डी ती और पॉन य क्लिएर यह मैंने कहना है पाट यह देखि एगा है बिए इंस यह देना रेट, ही लिखवा हाया, किसका लिखवा है गटा यह इसका रिय्ट मैंने लिवा हाया जब इसका रेट लिखो गए इस टोमेकर कोर्पिसेंड नीके आते है और लेद बिंद नीचे रिए सब्सक्राइट लांतर सेनग भी आरेड़र i पाव वे आम यहां दिखिगा इसकी जगा बटा क्या है आध एक्स और स्था गाद का टू आ यह वने की फिर open तो आपको कुछ चीज पता होगा आने कि यह चीज पता होगा लोग और यह चीज पता होगा तो इस तरह के कोसंस भी आपके अर्जाम में आ रहते हैं जो कि यहां से कौन सा आंसर हो गया यह वाला हमारा आंसर हो गया आने कितना है यह तो यह अच्छा कोसंस आई है आपको इसको ट्राइ कर वेड़ा इसको क्लिया इसी बेस सवाल है से आएगा ठीक कि अच्छी चीज़ें बस आपको नोट यहां से एक पॉइंट इसको लिखना गई इस सारे पॉइंट आपको नोट तवी समया गई है कैसे आप लिखो उसको ठीक वड़ाइए देखिए कि इसको लोग आगे कैसे बढ़ते हैं इसको दिखना है आप देखिए वेटा यहां से हम लोग बढ़ते हैं आगे अब यह सवाल था जो आले डिमाना आपको यह बता दिया जैसे देखिए और कैसे लिखो एड़ा आने की एक्स और ए वाई अपॉन बी यहां से दे दिया गया हम पर कि बताओ यहां पर माइनस का डी ए डी टी लोग एकोइल टू लोग पिलास डी भी डी ठी ऑर यहां ले सकते हैं पटा प्वाइंट इस तो बताओ यहां बेटा एब से और वाई का क्या रेसियू होगा ऐसे पूश सता है हम पर यह तो देखिए बटा इसको कासे लिखो हो यहां पर यहां पर d a upon d t upon x यहाँ पर rate इसका जाएगा और इसका आगवाटा यह d b upon d t upon y पिलास और यह माइनस खीक इसको लिखो गटा जब इसको लिखो गटा इसको लिखो गटा यहाँ से कैसे आगवाटा यह log यहाँ लिखेंगे minus k d a upon d t कोई चेंज नहीं हुआ यहाँ देखिए इसको कैसे लिखोगे log बेटा यह यह value कितनी होती बेटा यह यह value होती है log 4 की value होती 0.6 होती ठीक तो अब value है का लिखो बेटा लिखोगे हमपर यह log बाहर देखा लोगे plus d b upon d t into 4 के लिए इस से बेटा यह cancel होगे हमपर यह तो क्या बचाएगे हमपर d a और d t equal to बेटा 4 है 4 यहाँ लिख दोहर plus d b और d t के लिए तो यहाँ से बेटा नीचे आ जा गई है इसना वाचा d a d t 4 minus plus d b d t कुछ नहीं है तो यहाँ बेटा का बाहर सकते हैं बन मान सकते हैं ठीक तो बड़ा यहाँ के आ गया x बराबर क्या हो गया x बराबर 4 आप यहाँ बाई बराबर क्या होटा यह यहाँ बन मान सकते हैं इतना हो गया बाई बराबर 1 आने की 4 into 1 यह इसका आज़सर आभी solve कर सकते हैं ठीक बहुत भी basic concept है बस आपको यह rule लिखना आना थी यह वक्त रखा कैसे लिखोगे इसको हम लोग आने की log a into dot b log a minus b सार रूल पता होंची आप ठीक आईजीगा इसको मैं नदा आज़सर नहीं करता हूँ प्लास instantaneous rate कैसे लिखा लें सार यह तो बहुत ही आसान है वेटा आसान है यहां कुछ नया सीखोगे आप गारेंट नया सीखोगे आप देखिए कैसे सीखोगे तो पहले आपके उताव महें पर rate कहा है पर यह देखिएगा आने कि डिफ्रेंट टाइप्स ओफ रेट डिफ्रेंट टाइप्स ओफ रेट एक अब्रेज है और इस टेनियस है ठीक देखिए घार पर यह कुछ नया सीखोगे हैं पेटा देखिना क्या पहले मैं बात करता हूँ बटा कि average rate क्या है ठीक हाँ है यह एक होता इस टेनियस रेट विटा अब्रेज रेट कि अगर मैं बात करूं तो यह होता है कि यह बात कर सकते हैं हनकी एक लार्ज इंट्रवल की बात कर सकते हैं किसी एक particular time की बात की बात हैं पर नहीं कर सकते हैं वो किलियर जैसे मैं एक आपको मैं कि अगर कोई माल अत्रून पूछा है और एसा भी होस्ता है कि रैड लाइन पर इसकी स्पीड जीरू हुए है तो अगर अगर हमसे पूछें कि आपकी अगर स्पीड कर रहे हैं तो भोई कहेंगे मेरी स्पीड जो रही बिडा वो लगवाइच 40 से 50 अनिस 60 के इसके बीच रही तो हम समझ जाएंगो उनकी वैलू का यह एक एवरीड वैलू है लेकिन वही अगर मालिक ने जैपुर से लखनों आ रहे हैं और उनसे पूछा कि कॉल करके पूछा कि बताओ अब आपकी कार की स्पीड क्या है तो मीटर देखेंगे बताएंगे कि अब मेरी कार की स्पीड कित कि-बता इस तो इन्स्टेंट आने की किकी मोमिंट पे मिखें पान्टिकुलर चहड़ी क्लियर तो देखी वाटा यह एब्रेज रेट क्या है हमें पढ़ना है chemistry के purpose से पढ़ना है तो लेकिना लेकिना the rate लेकिना the rate the rate the rate the rate the rate measured at large intervals ठीक आने के large intervals प्रें हम उसको major करते ठीक नहीं है कि जैसे देखी वेटा यहां पर सुनिएगा गराप की बेशर देखना कि एक से वेटा बन रहा है कोई प्रोडप यहां से बन रहा है कोई प्रोडक्ट यहां से बन रहा यहां जब रेक्शन इस्टार्ड नहीं हुई है तो यहां इसकी जो कंसंट्रेशन है वो कंसंट्रेशन मैंने क्या माल ली एबन मैंने माल ली क्या मैंने एबन इनिसर कंसंट्रेशन माल ली फिर देखा बेटा मैंने कि टाइंग एकोई टू आने की टीटू टाइंग हो सकता है टीटू बेटा आने की फाइब सेकेंड हो टैन सेकेंड हो क्लियर आनि इतना पता है कि इनमें को डिफरेंस होगा ठीक तो अब यहां से डिफरेंड होने ग्राफ सोगेंड़ हमारा देता इस मेल छहांता नेद हो सकते हैं आरं हम मखेल है तो मैं दले ले सकते हैं तो मैं आ यहां से इसकी जो concentration है वो concentration यहां से इस तरह से ऐसे से कलिर एक जब यह रहां से कंसंट अगी वेटा आちょっと मैंद माल लिया जैसे हमने माल लिया तिश्चथ यहां ही हमसंत्त ऑäs रातिए यहां ही दो सब्सक्राइब कितनी है आने की A1 Concentration है तो उसी time का कुछ न कुछ time होगा दोस्क मिनट चार मिनट तो मैंने माल लिया यह जो time है यहाँ पर कितना time है इसको मैंने माल लिया T1 क्या है time है पर क्लिया reaction हमारी आने की study में A Concentration है आनि कि जब time के है T1 time बेटा यह देखेगा clear अब जैसे जैसे time बढ़ेगा हम जानते हैं कि रेक्टेंट तुमारी concentration कम होगी और protect तुमारी concentration बढ़ेगी clear तो अब मैंने माल लिया कि कुछ time बाद कि इसकी concentration घटकर बेटा कितने हैं गई आनि की इतनी concentration रहे गई इसको मान माल लिया A2 और जो time है इसको मान माल लिया आनिकी T2 time माल लिया इतना clear अब इतना clear है कि सर जो A की concentration है वो 100% जादा होगी किससे A2 की concentration से क्यों जैसे time बढ़ेगा वैसे A1 की concentration कम होगी clear नहीं है तो अब देख लिए यहाँ से लटा यहाँ से value आ गई आते आते है कि आनि concentration इसकी इतनी concentration रहे गई time यहाँ पर बढ़ लाए ठीक तो आप देखी वेटा यहाँ पर आगा मैं rate निकाल लेंगे हाँ पर rate तो rate क्या होगा वेटा rate क्या होता है rate होता है आनि की change in concentration upon time time interval clear यह value है आनि की कितना change हुआ है time में और कितना change हुआ है टाइम में उसको बोलते है rate of reaction आप देखी यहाँ पर तो आप लेख सकते हैं वेटा है और यह बात मानना वेटा क्या यह rate है तो इसलिए वेटा मैं है लेख दे रहा हूं माइनस लिख दे रहा हूं ठीक तो बास्ता में जो rate क्यों आता है मेटा पिलास माइनस सी डिल्टा और यह value आती है time कर यह फार दो आता है तो माइनस मैं इसलिए ले रहा हूं हो रिटा क्योंकि मैं मानना हूं कि रेक्टेंट की कंसंट्रसन टम हो रही है हम पर यह पिलस लेंगे नहीं क्यों हमने प्रोड़ेट की कंसंट्रसन यहां नहीं लिखी है हमने किसके लिखिया है यह रेक्टेंट की कंसंट्रसन है जो कि हाँ पर क्या रेक्टेंट आने के ए है कोई रेक्टेंट के लिए इसलि किसके वो ध्यवान है kye इनीशल कितनी वड़ा है इनीशल एवन इनीश्टर सथ हैं आपउन जब ए टु को इनशटरसन है तो उसका टायम कतना है टी टुक आयम है लिख लिए है जब A1 concentration है तो उस समय time कतना है T1 यहाँ पर time यहाँ पर किया है आप बड़ा इसको और solve करोगे तो यहाँ से बड़ा आपकर क्या बन गया यह बन गया और निकॉंसर्ट और चैंज करोगे तो आप देखिए माइनस यहाँ पर माइनस है तो लिख सकता हूं माइनस माइनस पिलस यहां यहां तो आप इसको यह लेख सकते हैं आनिकी देहना और एक्वल टू एबन माइनस के यहां पर यहां बड़ा आनिक T2 minus T1 ये भी आप लेख सकते हैं, कलियर, तो इस फर्म में भी आप क्या कर सकते हैं, इसको यहां से आने की स्वाद सकते हैं, concentration के बीज पर, तोकि initial concentration ज़्यादा होगी, अब कुछ टाइंक की बाद जो रेक्टेंट की concentration होगी, कि वो कम होगी है पर किलियर तो इसकी कंसेंट्रसन इनिस्याल माइनस और यह फाइल कंसेंट्रसन यह है हमारे रेट का लिखने का तरीका हमारा है तो यह आपको पता हों चीवे से कॉंचर और इसकी वेस्पर एक हम लोग सवाल भी हापर कर लेते हैं ठीक हड़ा देखेंगा मैं और यहां से यह ऑर यहां से यह और यहां बार में पर देखाँ। ने यह नीचा की मुक्सेंट्रसन और द यह जीए मां सबस्क्राइब हम लोग आने की 2 सेकेंड जाए ये हम देखा कि कुछ time के बाल जो कंसंट्रेशन एक ही है वो कंसंट्रेशन और कम हो गई कम होगी यहां पर तो सबस्क्रांध मैंने यहां मैंने थे आपको लिप तो जब हमारे पास टाइम देखा गटा तो पता था कि हमारे पास रेक्टेंट की इनिशाल कंसेंट थी जब देखा कि पूर सकिंड बार देखा तो जो जो कंसेंट निकालते हैं यहां देखिए रेट का लिगाते हैं तो आप हमारे पास जो र्कैंट है यह तो करना है यहां पर यहां पर जैंगा पर यहां पर निजुए यहां पर देखेगा यहां पर – Final Concentration, कितनी है 4 Molar – कितनी है initial 6 Molar Concentration बेटर Time कितना Final Time कितना है 4 second Inical कितना Time है 2 second Time है ठीक तो आप बेटर method rate के लगालेंगे यहां से मानस और यहां कितना बचय गा माइनिस के 2 और यहाँ कितना आगए है तो आप देखे वट moss hänts को अगल इसलेखा और पर सकंद रेक आगर प्रेशर देता क्म ende should consider फ्रिशंट करते जहां इस इसका लेखे लो आप प्रेशल आधुक्त वीचलो खीटू अपान टेटू मायनस के ःगऩ ज्रह ऑनस कई को इस हम इस sucked सब्सक्राव जिए पर बैस प्रिशाल आइख यहां प्रेश्ब्र में हो कोई के रहा हुट इस तो आपक तर्लोत को नहीं है आशी आगे बटती है तो एक किल्या आँ त्यां इस है इस टा 모양़ा ओम चिसे से आगे बटते हैं डिर्ट आए आके बहता हैं कि lam Ideus को आणिकीए कि आज said खी जिकने अवस्ताफ में बहुत है इसको बोलते है आनिकी मिंचले मेंION तो यह वैटा जो मेजर किया रता है मैंने स्टाइड मत आयाता किसी एक पांटिकुलर टाइम पे और नहीं किसी एक छोटे से टाइम पे टीर नहीं है हाँ तो रेफ्रिजेंट कर सकते हैं डाई इसको यह लिखिए इसको यह लेकिन दा रेट मेजाड दा रेट दा रेट मेजाड आट ए अ आट ए पर्टिकुलर मोमेंट या इसको बोल सकते होटा आने की किसी इंस्टेंट पे या या ये भी बोल सकते हो आने इसको बोल सकते हैं किसी एक पर्टिकुलर टाइम के बोले या किसी इंस्टेंट मतला किसी छड तो उस ताइम के लिए अगर उसको बोलेंगे और यहां से लिए क्या वनना है को बना ठीक यहां सा इसको बना है और अगर पी पांबर यहां जाहाए से बना सकते हैं इस दीक यह है अगर बनाया तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां किसी एक परिकुलार यहां पर यहां पर अब इस म確ने निकलाने बहुति हैं हम लोग बत दीड ऑी इस तरह से और यहां वहां हम लेएं इंलासे हैं अनिकी कोई लिि मिट लेगा सकते हैं आनिकी कि तो मैं यहां लेखते हैं आने तायम की क्या विय्ष में पर अबिएaney पर ओंडव कर yr scraping होapping तो अब हमेसिए यहां पर इसाली मेसते हैं पर खिर कोई चूरी थीस 작 gör में पे तो पता नहीं है कि कितने time पी value होगी अभी इसके सब्सक्राइब क्यों बोल सकते हैं अब पताओ इसका rate क्या होगा इसका कंसंट्रसंट इनिसर कितनी होगी तब इस लिमिट के हम यूट करेंगे इसलिए इसका डगरी में डाल दिया यह टॉप पटरी सवाल है और यह सवाल बहुत अच्छी सवाल है थी तो किसी एक particular time पीवटा उसको बोलते हैं हम लोग आने क्या instantaneous rate हम लोग बोलते हैं क्लिय अगरा सब्सक्राइब देता हूं यहां साथ यहां से आपका यहां से नूर्ट कर छो कर देंगे बहुत ही आसान चीजे हम पर यह एंगला नहीं है आप लिखने चाहिए लेग सत्य हैं पर यह चीजे चाहिन हम देजी विटार इसको यह यहां से इसका time कितना होगा यहां से कोई न पूर time t होगा और यहां से क्या होगा कोई न क्यां सजिए सब्सक्राइब एसको कोई भी बात नहीं है कितना इस दिए लिखो चाहां बत लिखो इसको ठीक आए अब सवाल रेट कैसे निकाल रेट तो देखी सवाल पेस होता है आपकी खिदमत मेड़ा सवाल देखेगा कि बहुत आसान सवाल विड़ा है के लिए है देखी सवाल क्या विड़ा यह सवाल विड़ा ही है जैसे के रिख्षिए आपको यह आनि कोसं दिया विड़ा और reps officer बंदन है हमार सामले आनि कोई यह वन्ना है पूरोडक बन्ना पूरोड बनना ठीक और यह है और एक ग्यास मांने लो यह कुछ बनना है कोई पूरोडेंट बनना है लिखा है देखना दा concentration the concentration बिटा दीख रहा लगी it is the concentration the concentration the concentration of of a of a और यह लिको बिटा ही आप पह पर बिट्ने बालुगा है 3 minus K कि नाइन टी माइनस के 4.5 ती स्क्वार कि यह कोई एसे बनना है प्रोडेट दा कंसंट्रेशन आफ एक ही कंसंट्रेशन कितनी है 3-9 ती माइनस 4.5 ती स्क्वार दे दिया का दिखाना है निकाना है निकाना दा लिखिवडास को यह था कि क्या निकाल सकते हैं रेट निकाल सकते हैं सकते हैं सारी चीज आपको मैं निकाल के हैं सबसे पहले आप बनाते हैं परमाइए पहला पॉंट लिए इसका फ्लाविंग फैक्टर का मतलब है कौन-कौन से पारामेटर कौन-कौन सी वैल्यू हम निकाल सकते हैं चलिया तो इस फंट को आप गूट कीजिएगा और सवाल वी कौन-कौन को आपका अब यहदि पास नहीं है कि ना नहीं है पहला पाल पहा सकते है्ट कि आने कि time equal to gene अब इसके वटा एगी कोल सकता है आने की lo so initial rate pay initial rate कि initial rate कर रहे होता है आने की time कतक पना है आने की zero time जिरो टाइम पे पूछे या इनीसे रेट पूछे तो बात एक ही है कैसे देखालें इसको क्लियर देखीं गासे अनुग आपट ही आसान करिका है तो अब देखी गाए रेट तो रेट क्या होता है रेट होता है चेंज इन कंसेंट्रेसन अपॉन टाइम बताई वाटा क्या यह एक ही कंसेंट्रेसन को सकता है नहीं न ताइम कॉंस्टेंट नहीं हो सकता है इसलिए जो कंसेंट्रेसन को यह बैरेवल होके अगर टाम में एक सकेंट रखा वाटा तो इसके वैली कुछ और आगी टाम जीलो करोगे तो वैली कुछ और आगी पल पल बैली बतल लगिया इसका मतलव है हर पल क्या हूआ रिट इसका बदलेगा क्लिया देखें हांपर यह बहुत ही आसान तरिकें वेड़ाई है जिखना आनिक चेंज इन कंसंट्रेशन अपाउन आनिक टाइम के लिए आप डेलता लगा दे या इसमर्टी लगा दे चो आप इस फ़र्म एक लोगी जिएगा कोई फर्ण ने पढ़ने वाला है डी के लिए आनिक स्मॉल तो आप आप देखी बेटा जो एक ही जो कंसेंटरसन कितनी कंसंटरसन है 3-9 T-4.5 T-2 और यहां बेटा कितना है DT क्या है यह आप देखी बेटा यहां पर हम लोग टैस्स निकालेंगे स्ती वालू तो आप बेटा देखाओगे हां पर रेट हम दिखेंगे हम देखेंगा रेट कैस यह कंसेंटरसन है तो कंसेंटरसन का करेंगे आप इसका करेंगे इंटीग्रेशन करेंगे तो आप बैल्यू मिलेगी वह मुझे मिलेगा रेट टाइमर आप जीरू पर रात कर देखी बेटा यह कॉंस्टेंटा थी जीरू होगा इसका कितना होगा जीरू होगा अब यह कित कितना होगा है यह कितना है माइनस के कितना होगा यह आने की 2 into 4.5 और into t बचेगा इतना क्लियर रही है यह value है से बचेगे तो इसकी बड़ा स्वाल करोगा है यह हमारा कितनी आगी आने rate आगा माइनस के 9 माइनस के 9 और कितना होगा है माइनस के 9 यह हमारा क्या आगया यह हमारा rate आगया लेकिन rate हमसे पूछा क्या है यह rate पूछा है t equal to 0 मतलब initial rate क्या होगा आने time करके हमें 0 रखेंगे clear sorry है माइनस लगा लेजी वड़ा क्योंकि यहां पर concern ट्रसल वड़ा एक क्या है यह रेक्टेंट है तो रेक्टेंट में माइनस लगांगे क्यों क्यों कि इस ती value decrease होती है बिद ट्राइम के साथ तो माइनस यहां लगा हो वड़ा है अब आता है यहां लेक्टा अब छेला है अने की माइनस चला है अ और आप अब यहां अनिकी पिलास यहां रहा किर तो यह मानस इहां रहे है रहेगा इसे इस इस कि मानस रहे है रागी करो मिल फेसे किने होका यह नहीं हो गांगा यह बुद्न से प्रिंट्ट कि मैंना से कि लिखने बिटा है कि एड टी एक्वाइट जीरो पर रेट कितना हो गया यह हमारा क्या हो गया रेट हमारा हो गया अगर अब पुछ्छा आने की यह कौण सा इनीचल रेट मतलब आने की जीरो का रेट है इसको बोलेंगे इनीचल रेट अगर आप से पुछता कि इसी के पूछे वे डाज देहना कि अगर पूछे इस में कि add rate at p equal to two seconds कि दो seconds पर rate क्या हुआ आने कि rate equal to two seconds कि आपको वह ऐसे लिख देपर में या आपको वह ऐसे भी लिख सकता है कि rate बताओ कि two seconds पर rate क्या होगा तो इक वटार कुछ दाज समय आ है हमारे पास यह function rate का यह अब यहाँ टी बराबर रहाएँ देंगे डो सकेंड हमारा rate के आ जाएगा के लिए जह कि वटाद है तो कुछ गआश्या है यह 9 तो आई पिलस 9 त आप यहां कि तना रख्खो गडा यह 9 9 plus 9 x 2 तो कितना होगा 9 पिलस तो इंटीन होगा 27 मूलर पर सकेंड तो रेट कितना होगे डाई है 27 पर पर मूलर रेट थीक यह हमारा क्या हो गया तो हमारा रेट आने इनिशल रेट हमारा कितना आ गया 9 मोलर पर सकेंड टू सेकेंड पर कितना हो गया यह तो इस तरह आप निगा सकते वड़ा यह आपना रेट निगा सकते ठीक नहीं है अगर पूछेगा कि आगर यह प्हंसद या अब इसके बताओ कि एखर जावरेट कैसे निगाला हो गया है सवाल दिया अब इखरेज और दिया अबहुत कि यह एफ्रेज रेट से निकाल लेका की है यह का एप्रेज रेट निकालने तरीका नीजा किसले ceğiz निखलेगा वो रेट कैसा होता है चेंज इन कंसंट्रसन अपन टाइम होता है तो आबरेज तो मैटा तो जादा लेंगे न और यहां पर क्या आगा यह दीटी आगा लेकिन जो इंस्टेनियस ता आने की इंस्टेनियस जो रेट था वो रेट तो क्या मेरे पाल दी आपन अब हो रिघ्र के लिडिटी तो यह दिशतिकां ने की जो रेट मिकाले यह देखेगा यह यह देखेंगा यह देखेगा यह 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 इंस्टेनियस रेट आ ह। क्यों कोई बिटा यह किसी एक particular time की value है तो यह average rate नहीं है यह instantaneous rate और यह यह देखना यह यह rate कौण सा है यह यह वाला rate यह rate कौण सा है यह वाला rate यह यह rate यह यह जो rate है यह average time नहीं है यह instantaneous rate है तो अब हमसे पूछा क्या विटा है कि अगर इसको देख करके इसको देख करके अब बताओ कि आप average rate क्या होगा average rate तो average rate निकालने के लिए हमें इसकी concentration एक तो निकालनी पड़ेगी initial ठीक और एक concentration हमें निकालनी पड़ेगी इसकी अनि final concentration तो दो concentration हमें सहारा लेना पड़ेगा तब हम निकालेंगे कि average rate क्या-क्या होगा clear तो नोट कर वेड़ा इसको ठीक हाँ तो average rate निकालने के वेड़ा यही है परिके वेड़ा ठीक हाँ तो आएए इसको माँ थार्ट लिफ्ता में डाह पर लिखना कि average rate average rate एक टाइम बन सेकेंड एंड टू सेकेंड कि एंड टू सेकेंड पे जो average rate होगा तो average rate कितना होगा और तो अब दिखी वेटा जो average rate है तो अब हमें जो एक सेकेंड है तो एक सेकेंड की जो concentration है वेटा वो concentration हमें पता होना सही है तो पहले हम concentration कि एक सेकेंड को concentration कितनी है तो टू सेकेंड की हमें जो concentration है वो concentration की हमको निकाला पड़ेगा कि एक सेकेंड पर concern क्या होगी अब दो सेकेंड पर concern क्या होगी उसको तो निकाल करगे रेट मा रखेंगे तब निकले का मेरा एबरिज रिएट क्लिए तो यह डिफरेंस किसका है यह अगर आपको डिफरेंस करना नहीं आगा तो आप बहुत बड़ी करती करोगे क्योंकि इस इस्पेस्पिक टाइम आप रखती हैं यहां पर यहां एक एबरिज बैलु निकालते हैं के लिए यह तो पहले मैं निकालता हूं कि टे कवार्ट बन सेकेंड के हमार पास कंसेंट संट क्या होगी फिर निकालेंगे त्यू सेकेंड पर यह अगरे बहुत आसान हो बस एक बार कॉंसेट आप इसके सीख गया तो आप भूलोग नहीं इसको कॉंस बस कैसी आप एक बार कॉंसेट्ट माइंड बिल्ड़ ने थीक आहीं देखेगा कंसांट्रशन पहले कहा वेटा आहीं कितनी है अ अ कंसंट्रेसन है 3-90-4.5 स्कार 3- 0 3- यहां हम निकालेंगे आनिकी संथ कि यार् देखेगें को तो चस्प टो कितनी मालोरा ह मुँटा कितनी माई रहा पर ये आद की बन सकेंड गिन ileto संट्रेशन विटा कितनी है ये टी कोल टू बन सेकंड अब तो कंखुज नहीं हो गड़ा ये एक का मतलब क्या है तंसंट्रेशन एक ही टी कोल टू बन सेकंड तो आप जहां टी है ना तो बहां आप एक रखतों बन सेकंड दीखेगा 3-9 into 1 ये रखा minus 4.5 और into 1 ये रखा यहां बन और यहां बन ये रखा तो बेटा ये कतना होगा 3-9 माइनस के बेटा कितना होगा ये 4.5 बेटा बन के स्क्वार बनी रहेगा कोई चेंज होने वाला नहीं है तो अब बेटा इसको सौल परोगे तो बाल कितनी आएगी बेटा देखिएगा ये माइनस के कितना होगा माइनस के 6 होगा माइनस के 6 और माइनस के 4.5 नाइन में बेटा 3 एड करोगे तो माइनस के 6 बचेगा और ये माइनस के 4.5 तो कितना होगा ये ये आपको होगा आनि कंसंटंटेशन होगी बेटा कितनी होगी ये आनि की T éq.1 सेकेड्ड पे इसकी वैल्य आएगी माइनस के 10.5 ओर इसकी कितनी आ रगे बेटा ये आनि कि फीलास के 6 और आनि अब यहाँ देखिए वेटा यहाँ चेंज नहीं करता हूं में बस इसु लिखी नहीं तीक एक ही काइड़ेशन टीवोट टू तो अब बेटेकर रखेंगे यहाँ पर यहाँ पी की जगेंगे 2 रख दिया माइनस 4.5 और 2 का स्कार बेड़ा कितना होगा यह तो आप देखिए बेड़ा कितना होगा थीक तो आप देखिए बेड़ा कितना होगा यह यह होगा इसको मैं चले हम आनी पाएगा 3 माइनस बेड़ा कितना होगा यह यह 9 इंटी 2 18 होगा माइनस के 4.5 और बेड़ा कितना होगा यह 4 होगा थीक यह हासर 2 का स्कार 4 होगा इसको मैं चले करोगा ना तो कितना होगा 3 माइनस 18 अब बेड़ा कितना होगा यह इसको करोगो स्वाग तो माइनस का 18 आएगा कितना आगा यह 18 आएगा तो यहां से बेड़ा कितना आ गया अगर 18 18 आड़ कितना होगा माइनस का 36 अपिलस का 3 तो माइनस का 33 आएगा ठीक तो कंसांट्रेशन कितनी होग बेड़ा यह आने के AK concentration T equal to 2 second पे कितनी हो बैटा minus के 33 molar concentration होगा है बैटा इसको solve रोगा 3 minus के 36 होगा तो इस minus minus कितना होगा है ये value है 36 तो अब बैटा ये plus का है तो कितना होगा है ये minus के 33 हो जाएगा तिक इतनी mathematics आना जाए है आपको तो अब हमारे पास rate कितना आगे बैटा ये rate आगया और यहां की concentration यहां की concentration यूज़ करके rate निकाल लेंगे के लिए तो देखिए हाँ पर rate कैसे निकाल लेंगे बहुती आसान तरीक बैटा है हाँ पर ठीक नोट को खोशे से डिसको ठीक इतना आसान बैटा है ये बहुती आसान तरीक बैटा है किक नहीं ये आई देखिए उसको ये अब यहां से निकाल सकते हैं आने की rate निकाल सकते हैं अगर आसने लिए आ तो आसे माइनस क का एक कीस पाइनल कंसिंट्रेशन मा acces daran बैड esseवाल का निकाल सकते हैं सरी ये कौनजसे डिफ्रेंस सब्सेज़र होगे तो मांवाई- मांवाई मालेनस प्लस तहीं पिलसël सका इसली लिए थीक यह माईनस इसलिए लिख रहा है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं के जी करने के लिए ठीक आप बिड़ें हैं से कहने का सकते हैं कितनी हां पर यह इनिचल कंसंटसराइं मेरे पास यह है कि इतनी है तो आप निकाल सकते हैं पर यह थीक देखिए हैं पर यह आणि कि आणि कि अ एक्वाइड को माइनस के थाटीन पॉंट फाइव माइनस के अनि 33 जीह हैं तो ताइब है टंटा त्यक्स आप टूश। इसके विट्य हे संते हूं सिर्ग हो एग्तिताद कथी यहां से रिकंट किसो चीण से परोगे तो यहां से बेतां तक हितना प्रसांपाइब?", यहां से बंधा से बंध में कि यहां से तो यह से कितना आगाा है यहां से निकाले वाटा देखिए अगर पूरे 10 होते हैं कितना यहां से थैर मोलर पर सकट रीट आएगा इस तरह से आप इसको निकाल सकते हैं इस पूरेट में क्लिया तो बेसिक तरीका वेड़ा सवाल कॉंसेप्ट कहा है बिल्कुल बेसिक है यह तो रेट कैसे निकाला हाँ पर यह इसको निकालो वेड़ा कितना आ गई है पिलस का 22.5 यह रेट आगा वेटा और यूनिट का मोला सवाल पाल सेकेंड क्लिया बेसिक सवाल में अठाया कि एब्रेज में और इंस्टेंज में डिफ्रेंस क्या है यह आपके लिए एक बहुती बड़ा रामबाड है को आपको सौल परने की निमिल गवर्ण और एंसर अडिमा यह सवाल आपकी बहुत दी सवाल है नूट करो अ इसको वेड़ा अगला जो कॉंसर्ट में रहा है अगला जो कॉंसर्ट वेटा वो है रेड़ अफेक्टिंग यहां हम लोग सीकेंग वेड़ा आने की कंसम्स का पड़ेगा परेसर का पड़ेगा नहें परेसर फ़ेस्ट का पड़ेगा ये सारी चीजें आहांगे बताबंगा मैं ल्यक्र में इस डीक तो आज बूद हो सब्सक्राइब मैं यह बाइंड आप करता हूँ क्योंकि यह रेंट से रिलेक्टिट जो की कोशन थे वो कोशन आप यहां से क्या हो गए बाइंड आप एंड साइड उठाईएगा लगाईए कोशन जेए के नीट के आपको सारे कोशन आपके हैं से सॉल्ब होगे क्लिया प्लस यह टॉपिक लेंद ही है तो इसको हम पढ़ेंगे नास लेक्टिर में तब तक इस्ट्वेंट अपना ख्या लखिएगा ओके बाइंड मिलते हैं एक नई उम्मिन के साथ नई मून के साथ ओके बाइंक यू